हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माँ चैनल इजी निटिंग क्लासेज तो फ्रेंड्स आज में लेकर आई हूँ आपके सामने एक डिफरेंट वीडियो इस वीडियो में मैं आज आपको बनाना बताऊंगी एक मास्क फेस मास्क जो कि हमारी आसपास फैली हुई बिमारियों से हमे देखिए मैंने यहां पर एक मास्क बनाया हुआ है फुल साइज मास्क है यह एडल्ट मास्क जिसको बड़े लोग भी बना सकते हैं यहां पर मैंने इसमें 40 फंदे डाले हैं यदि हमें छोटे बच्चे का बनाना है तो इसमें हमें 4-6 फंदे कम डालेंगे तो और उससे भ कप्डेना कपड़े कर करते हां और इसमे समय समय सानेटाइज करने के बाद इससे अच्छे से बॉश करके सानेटाइज करके धूप में सुखा के तभी इससे पहने önce यहां पर क्रोशिया से इसकी स्टिप्स बनाई हैं और आप चाहें तो इसके gefragt अ alone लगा सकते हैं तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शियर सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से बनाया जाता है नाने के लिए मैंने यहां पे लिए हैं 40 फंदे 40 फंदे लिए हैं और इसे मैं सीदी सीदी चार सलाइ बनाऊंगी दौनों तरफ से सीदी सीदी दो सलाइया मैंने बुन ली हैं यह तीसरी सलाइए इस तरह से मैं इसकी चार सलाइए सीदी सीदी बुन बुनोंगी इसके बाद फिर मैं बताओंगी आपको कि इसमें क्या करना है यह देखिए इसके बाद भी मैं एक रोज सीधी ही बनाऊंगी अपनी फोर रोज जो है complete कर ली है उल्टी वो सीधी सीधी की बनाकर अब मैं यहां पर अपना design डालूंगी अब मैं बताऊंगी आपको कि मुझे यह किस तरह से बनाना है अब यहां पर मैं आपको एक तरीका बता देती हूं divide करने का फंदे यहां पर मैंने 40 फंदे लिए हैं तो 16 फंदे मैं इस तरफ रखूंगी 16 फंदे मैं इस तरफ रखूंगी बीच मैं मैं 8 फंदे रखूंगी उन 8 फंदों को ही मैं आगे चलाऊंगी अब देखिए मैं किस तरह से बनाऊंगी इन आट फंदों को यह देखे पहले तो हम यहां से यह 16 फंदे बुल लेते हैं यह देखिए 9 9 10 11 12 13 15 16 इंदे 10 12 14 1 2 3 4 5 6 6 7 और यह 8 यह देखे 16 फंदे यह और 8 फंदे यह मैंने यह भूली हैं अब यह 16 फंदे जो हैं इनको मैं टच नहीं करूंगी इनको मैं बुनूंगी नहीं अब मैं क्या करूंगी यहीं से मैं इसको पलट लूंगी अब जो 8 फंदे हमने बुने थी इनको मैं वापस से इस तरह से उतारके और इस तरह से वूल करके मैं बुल लूंगी 8 1 2 3 4 5 6 7 और यह 8 अब यह हमारे पास यह 16 फंदे बच्चे हैं सुरी 9 हो गए यह 8 इस वापस जाओगी अब मैं यहाँ पर इसको फंदे को उतार लूंगी और इस धागे को मैं इस तरह से करूंगी फिर से मैं 8 बुलूंगी फंदे को इस तरह से उतारूंगी और इसको इस तरह से करूंगी फिर से अपने यह 8 फंदे बुलूंगी एक, दो, तीन, चार, बाच, छे, साथ, अब देखिए जो आठमो फंदा है यह वाला इसको मैं इस तरह से बुलूंगी इस मैं से निकाल दूंगी अब मैं क्या करूंगी कि तीन फंदे इधर से बुलूंगी मैं इस वाले फंदे को दो का एक करते हुए यह देखिए किस तरह से इस तरह से देखिए एक, दो, और यह तीन अब मैं वापस यहां से जाओंगी अब मैं इस फंदे को फिर से यहां पर उतार लूंगी और इसको इस तरह से कर दूंगी अब आठ फंदे मैं फिर से बुलूंगी एक यह हो गया दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और यह आठ मैंने आठ फंदे यहां भूल लिए अब फिर फंदे इस तरह से बुलूंगी इस फंदे को दो का एक करते हुए यह देखिए एक, दो, तीन, अब मैं यहां से वापस जाओंगी फिर मैं इसको इस तरह से उतारूंगी और इसको इस तरह से करूंगी अब पहले यह तीन फंदे बुलूंगी मैं फिर वह आठ फंदे बुलूंगी एक, दो और यह तीन, अब आठ फंदे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और ये आटवा, ये देखी इधर अब मैं फेसे वही करूँगी, तीन फंदे इस सलाई से उतारूँगी और ये फंदा जो है, ये जॉइन्ट वाला, जो हमने धागे को पीछे करके बनाया था एक से दो फंदे, उन दोनों फंदों को, इन दोनों फंदों को मैं एक कर दूँगी ये देखें, किस तरह से ये देखें, इस तरह से एक, दो, तीन अब मैं यहाँ से फिर से बैक जाओंगी वापस जाओंगी फिर से, अब मैं फिर से वही करूंगी तीन फंदे ये बुनोंगी, उसके बाद आठ फंदे बुनोंगी, फिर तीन फंदे उस साइड से लूंगी, अब मैं इसको इस तरह से उतारूंगी एक, दो, तीन फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, फिर तीन फंदे एक, दो, और ये, तीन, अब मैं इस तरह से तीन फंदे फिर से लूंगी अब यही सीरियल, यही करम जो है मैं लगातार दोनों तरफ से तीन तीन फंदे दोनों सलाईओं से लेती रहूंगी, जब तक यहाँ फंदे खतम न हो जाएं मैं बताती हूँ यहाँ पर कितने फंदे रहेंगे एक, दो, तीन एक, दो, तीन एक, दो, तीन चार, पांच, छे, साथ, आठ, एक, दो, तीन एक, दो, और यह लाश्ट का तीन, यह इस सलाई के फंदे हैं सब अब मैं यहाँ से तीन पंदे फिर से इसको दो को एक करके बुलूँगी यह देखिए इस तरह से एक, दो, तीन यह देखिए इस तरह से अब मैं फिर से यहाँ से बैक जाओंगी इसी तरह से मुझे यहाँ बुनते जाना है देखिए जस्ट तीन पंदे हो गए अब मैं यहाँ से बैक जाओंगी यह हमारा एक फंदा बचा है यह दो हमारा एक बंदे बारात्रीन यह हमारा एक जाओंगी यह दो आए डिवगार एक बारात्रीन पर जब चाँ झाल, तीन थो घुख पर यह दो इस तरह से पालादी यह दो आकशाग इसज़शवा़ दोगल कि देखें अब इसको इसको निक्स करके मैं इन दो का एक कर दूँगी एक दो तिन अम मैं इसे पूरा बुन लूँगी यहां से इस तरह से और इस साइट से भी मैं इसे पूरा बुनूँगी उसके बाद चस्ट मैं अपनी लेंट कंपलीट करूँगी उसके बाद फिर ऊपर यही सीव बनाने के लिए क्या करते हैं वो मैं आपको आगे बताओंगी पूरी रोसी दी लूँगी यहां यहां यह इतना complete हो गया है इसकी length जो है मैंने रखी है मैं अभी आपको measure करके बता देती हूं इसकी length यह देखिए इसकी length मैंने करीबन 3 इंच पॉने 3 इंच रखी हुई है आप अपने according रख सकते हैं इसकी length है अब हम यहाँ पर फिर से short rows करेंगे वो देखिए हम किस तरह से करेंगे जिस तरह से हमने इस तरफ की है उसी तरह से हम यहाँ भी short rows करेंगे तो चलिए देखते हैं कि हम किस तरह से करेंगे यहाँ पर हमारे पास एक फंदा बचा था सबसे पहले हम last का एक फंदा छोड़ कर सभी फंदे हम सीधे बुनेंगे यह देखिए last का एक फंदा छोड़ देंगे सारे फंदे हम सीधे ही बुनेंगे इस तरह से यह देखिए एक फंदा छोड़ा हुए इस फंदे को मैं ऐसे ही रहने दूंगी अब मैं यहां back जाओंगी फिर से मैं यहां last में एक फंदा ना रह जाए तब तक मैं इसे पूरी रो को उल्टा ही बुनूंगी इस तरह से उतारूंगी इस तरह से बुनूंगी पूरी रो लास्ट के एक फंदे तक मैं इसी तरह से बुनूंगी लास्ट के एक फंदे तक हम ऐसे ही रखेंगे अब मैं क्या करूंगी कि इस पूरी रो को सीधा सीधा बुनूंगी यह देखिए पहला फंदा मुतारेंगे इस तरह से करेंगे पूरी रो को मैं सीधा बुनूंगी लास्ट के तीन फंदे छोड़ दूंगी एक फंदा यह पहलेगा और तीन फंदे और छोड़ देंगे हम इसी तरह से हम तीन तीन फंदे दौनों साइट छोड़ते हुए पूरी रो को बुल लेंगे यह देखिए तीन फंदे हमने छोड़ दिये अब हम इस साइट बुनेंगे यह देखिए इसी तरह से हम लास्ट में तीन फंदे तक फिर से छोड़ देंगे तीन फंदे होने तक यह देखिए यह मैं फिर से बैक जाओंगी और फिर यह फंदा तारूंगी और इसको इस तरह से करूंगी पूरी रो लास्ट के तीन फंदे तक मैं सिंपल ही बुनूंगी यह देखिए मैं लास्ट के तीन फंदे तक मैंने छोड़ दिया कर दरके यह दरेखिए यहां पर यह दो फंदे यह दरसल एक तार हैं यह स करता लिका लोट एक ही खंदा है तो फिरसे मैं इसको ंए ही बुनूंगी कर लास्ट की तीन फंदे होने तक आ बहीं आपतीने फंदे फिर छोड़ अब बैक करेंगे रोप यह देखिए इस तरह से फिर से हमें बैक जाना है जब तक कि यहां पर लास्ट में तीन फंदेना रह जाएं तब तक हमको ऐसे ही तीन-तीन छोड़ती रह जाना है सलाई के लास्ट में अब देखिए फिर हमें बैक आना है अब देखिए फिर हमें बैक आना है अब देखिए यह हमारे पास यहां पर तीन फंदे रह गए अब हम इसको पूरे को एक साथ ही बुन देंगे अब यह देख लीजेगा हम किस तरह से बुनेंगे लास्ट में पास यह दो फंदे बचे हुए हैं इसको हम इदर उतारेंगे इसको हम सिंपल इस तरह से करके इसको एक बुनेंगे और यह जो हमारे पास दो फंदे दिख रहे हैं दो जैसा फंदे दिख रहा है यह कैमरा बलर कर रहा है मैं सेट करती हूँ यह देखिए यह इसको हमें दो का एक कर देना है यह देखिए इस तरह से फिर हमको दो फंदे बुलने है इस तरह से फिर ये हमें दो का एक कर देना है ये देखिए इस तरह से फिर दो फंदे बुलने है फिर ये हमें दो का एक कर देना है देखिए ये वाला देखिए देखिए इस तरह से ये देखिए अब हमको पूरी रो सीधी बुननी है और यहाँ पर दो का एक और दो फंदे उल्टे बुनने है देखिए इस तरह से जब हम सेंटर पर आएंगे तब हमें दो का एक और दो फंदे सीधे फिर दो का एक फिर दो फंदे सीधे बुनने होंगे यह देखिए यह फंदा आगया यहां सेंटर पर फिर हम दो फंदे बनेंगे इसी तरह से हम पूरी रो कंटिन्यू करेंगे झाल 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 यह देखिए इस तरह से यह देखिए इससे क्या है यह थोड़ा सा इसमें डैप्ट आ गई है जिसके आपकी नोज और आपकी चिंपे बहुत अच्छे से यह फिट हो जाएगी आप हम क्या करना है यहाँ पे इसका बॉर्डर बनाया हुआ है अब हम यहाँ पर फंदों को बंद करेंगे इसी तरह से फंदों को बंद करना मैंने अपने चैनल पर दिया हुआ है आप वह जाकर देख सकते हैं उसके सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है मैंने इसका देखें चली में से कंप्लीट करते हूं तो देखें यहाँ पर यह हमारा मास्क बनकर रेडी हो गया है अब हम इसमें अपने इलास्टिक या फिर हम कोई भी डोरी बनाकर लगा सकते हैं मास्क में अब वो देखिए वह हम कैसे बनाएंगे कि यहाँ पर हम कि इस तरह से क्रोश्या से यह डोरी बनाएंगे हम यह देखिए मैंने अपने पिछले मास्क में आपको बताई हुई है यह डोरी बनाना और यह डोरी बनाना मैंने अपने चैनल पर भी बताया हुआ है आप देख सकते हैं वह जाकर यहाँ पर मैंने 35 चैन्स ले ली है अब इनको मैं यहाँ पर टक करूंगी मास्क के दूसरे कॉर्णर पर यह देखिए इस तरह से कुछ और मैं इसे धागे को कट कर दूँगी अब यहाँ से यह देखिए और यहाँ पर मैं यह नॉट बना दूँगी इसी तरह से सेम मैं दूसरी साइड भी डोरी बनाऊंगी यहाँ पर तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको हमारा यह मास्क बनकर रेडी हो गया है यह इसके एक्स्टर धागे हम काट देंगे यह देखिए बहुत बहुत खुबसूरत बना है तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और इस एक बात और मुझे बतानी है कि इसमें हम क्या कर सकते हैं कि यह जो मास्क हमने बनाया है इसके अंदर हमें एक लियर इस तरह से कपड़ा लगा सकते हैं कॉटन का यह सर्जिकल मास्क वाला कपड़ा है तो उसको हम यहाँ पर अटैच करेंगे अब देखिए इसका सेंटर पार्ट लेकर हमको इस तरह से फोल्ड करके कि सेंटर से हमको इस तरह से टक करना है इसको करना है सेंटर पिकना सुने आया झाले इसको करना पीघए कर्के करें कर के पूँने करना इस तरह से हमको चारो साइट से इसको टक करना है इसको पूरा यहां से यहां तक टक करना है मैंने यह चारो साइट से इस पर यह कपड़ा लगा लिया है आप यहां पर कॉटन का कपड़ा कैसा भी कपड़ा लगा सकने हैं और आप चाहें तो इसमें कुछ भी ना लगाएं तो भी यह अच्छे से वर्क करेगा और इसे समय समय पर साइंटाइज करते रहें यह देखें यह बनने के बाद बहुत बहुत ही प्यारा लगता है चाहें तो आप इस पर एंब्रॉइडरी कर सकते हैं या कोई भी टैटू या कुछ भी लगा सकते हैं आप इसे बच्चे के परपसे जिससे के बच्चे को यह बहुत पसंद आए तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हूँ तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें शियर करें अपने दोस्तों फैमिली फैंड्स पैमिली लेटिप्स के साथ और मेरे चैनल पसंद आया हूँ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में जो बेल बटन का आइकान है उसे भी हिट कर दें जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो को नॉटिफिकेसन आपको समय से मिलता रहे तो चलिए आप भी बनाएए स्थे सफ और स्थे हपी थैंक यू